नमस्कार अच्विसी विशेश में आपका स्वागत है मैं हूँ मनिशा सिंग विशेश में आज की शुराथ हम टॉंक से करेंगे जहां एक और सरकार हर बच्चे को शिक्षा के दिकार के तहते शिक्षित करने का रागल आप रही है वही टॉंक में बालिकाओं को छत्रवास म मौत के साय में रहका शिक्षा ग्रहन करनी पड़ रही है ज़र सोचे कि बालिकाओं को अपने घर से दूर रहका छत्रवास में शिक्षा ग्रहन करनी पड़े और वो भी मौत के साय में तो वो कैसा महसूस करेंगी जी हम बात करेंगे टौके पनाधाय बालिकाओं को छत्रवास की जहाँ जरजर भवन में रहकर शिक्षा ग्रहन करने को मजबूर है पेशा है ये रिपोर्ट टूटी हुई छट से पानी टफकना दीवारों में दरारें खिडकियों में काच और दर्वाजों में लकडी के जगह खुला पन रसोई में सीलन और संक्रमन का खत्रा और सार्वजनिक निर्मान विभाग द्वारा नकरा बता दिये गए भवन में शिक्षा को मजबूर छोटी-छोटी छात्राएं वो भी अपने घर से धूर किसी छात्रावास में कुछ ऐसी ही हाकिकत है यही नहीं छात्राओं को भोजन उपलब्द कराने और परियाप्त करमचारी नहीं होने की मांग को लेकर छात्रावास के बाहर प्रदर्शन करना पड़ता है तो वहीं अपने सुवधाओं के लिए भी धरने प्रदर्शन का सहरा लेना पड़ता है हाला तो यह है कि इस छात्रावास में 256 छात्राओं के खाने का जिम्मा महस पांच रसोई करमचारियों के उपर है जिससे रसोई में अव्यवस्थाओं का आलम है यह सब तो फिर भी छात्राओं सहन कर लेती हैं लेकिन सिर्पर मनराती मौत के खद्रे के बीच शिक्षा ग्रहन करना उन्हें सहमा देता है ऐसे में शिक्षा से जादा उन्हें अपने जीवन की फिकर लगी रहती है लेकिन उनकी आवास को सुनने वाला कोई नजर नहीं आता कैसी ये छात्राओं की पिड़ा आएए सुनते हैं इनी की जुबाना इसकी दिनों में बहुत सारा पाने गिरता है जिसवजी से टूबलाइट कभी ठीक नहीं रहे पाती है अजर्ट की पानी जाता है और पूरे रूम में पानी पानी जाता है पन्ना धाय बाली का आवासी चात्रावास में बिगरते शिक्षा के वात अवरंड के चलते अपने घरों से दूर आकर ये चात्राएं अपने आपको ठगा सा महसूस करती है तो वहीं यहां लगे गरमचारियों की इस्तिती भी ऐसी है कि उनके अनुसार प्राचारे की मनमानी का खामियाजा भी उनने ही भुगटना पड़ रहा है वहीं इसका सर भी चात्राओं की दिंचर्या पर पड़ रहा है चात्राओं की जरजर अवस्था को खुद यहां की प्राचार भी स्विकारती है लेकिन मरमत के नाम पर प्राचार कुछ भी बोलने से साफ इंकार कर रही है हाला कि प्राचार ने एस्टीमेट बना कर सारफजनिक निर्मार विभाग को दिया हुआ है लेकिन चात्रावास पशासन की इलापरवाही शायद किसी बड़े हादसे का इंतजार कर रही है स्कूल का भावन जरजर है तो उसके लिए एस्टीमेट बनवा के और बजट भी आया हुआ हुआ है हमारा और बारिश कतम होते ही इसका काम शुरू होगा सरकार भले ही बाले का शिक्षा को बड़ावा देने के नाम पर छात्रावास तो खोल रही हो लेकिन जरजर भवन और अवेवस्थाएं अपने घर से दूर रहे कर शिक्षा ग्रहन करने के नाम पर सरकार के प्रयासों की पोल खोल चुकी है वहीं छात्रावासों में ना तो प्रयाप्त सुविधाएं हैं और ना ही अपिक्षा के अनुसार करमचारी यहां तक की छात्रावासों में रहने वाली छात्राओं को मूल भूत सुविधाओं से भी वंचित रहना पड़ रहा है आलम तो यह है की छात्रावास में ना तो कोई रसोई है और ना ही कोई रसोई है कई बार पढ़ने वाली छात्राओं को भूके तक रहना पड़ता है बाले का शिक्षा को बढ़ावा देने के नाम पर दम भरने वाली राजी सरकार की ये पहल छात्राओं को खून के आंसू रुलाने पर मजबूर है सच्चाई चाहे जो भी हो लेकिन हर साल सरकार बाले का शिक्षा को बढ़ावा देने के नाम पर करोडो रुपे का बजट बनाती है लेकिन उसका उप्योग कहा होता है ये कोई भी नहीं जानता लेकिन देखने वाली बात ये रहीगी कि टॉक के पना धाय बाली का आवासी चात्रवास में रहने वाली इन चात्राओं के लिए सुविधाओं का पिटारा कब खुलेगा और कब ये भैमुक्त माहौल में शिक्षा के साथ अन्य सुविधाओं का बिलाब ले पाएंगी HBC News के लिए टॉक से रवी टेलर की रिपोर्ट अब वक्त एक छोटे से ब्रेक का जल लोडते हैं बने रही हमारे साथ प्रेके बाद आपका स्वागत है कहने को तो सरकार शिक्षा के अधिकार के तैथ हर बच्चे को साक्षर करने का दम बढ़ती है लेकिन आज भी कई स्कूल ऐसे हैं जहां बच्चे पढ़तो रहे हैं लेकिन सुरक्षित नहीं है पेश है ये रिपोर्ट ये नजारा जो आप अपनी टेलिविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं ये किसी खंडर का नहीं बलकी तौक की उन्यारा तैसिल के राज़किय उच्चे प्रात्मिक विध्याले पाला किला का है स्कूल भवन की ऐसे हालातों को देखते हुए लगता है ये कभी भी धराश्य हो सकता है लेकिन प्रेशासन है कि मुग दर्शक बना हुआ है हलाकि PWD विभाग ने कई बार शिक्षा विभाग को इसकी सूचना देते हुए स्कूल को कहीं और शिफ्ट करने की हिदायत दी लेकिन आज तक कोई कारवाई यहां पर नहीं हो पाई है जबकि भवन से चूना और पत्थर गिरना तो अब आम बात हो चली है यहां तक की बरसाद के दुनों में तो कई बार स्कूल की छुटी तक भी करनी पड़ती है यहां तकलिफ होती है और नहीं है कमरे में हर कमरे में किंकर बात ही गड़ते रहते हैं बारिस को दिनों में तो हमें गिले में बेटना पड़ता है हमें और कुछ भी हो सकता है जो बरसा टपकते रहती है और आज से लगबग दो वर्स पहले जैयन साब ने से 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 जो जैयन थे उन्होंने इस पर डेमेज गोसित कर दिया लगातार प्रशासन को चेताने के बाद भी कोई कारवाही नहीं होती देख अब अध्यापक बच्चों को खुले आसमान के नीचे पढ़ाने को मचबूर है वहीं दूसरी ओर गैस सिलिंडर खत्म हो जाने के बाद बच्चों का मिड़े मील भी तिरपाल के नीचे बनाया जा रहा है हाला कि शिक्षा विभा के अधिकारी भवन की जरजर हालत की बात को तो स्विकारते हैं लेकिन वो भी बड़े अधिकारियों के आदेशों के इंतजार में है वाला कि शिक्षा विभा को सरकार ने नामंकन के जरिये बच्चों को शिक्षा से जोड़ने की जिम्मेदारी सौपी है लेकिन ये विभा की यहाँ पर बच्चों और उनकी पड़ाई का दुश्मन बना बैठा है अब देखने वाली बात ये रहीगी कि न अधिकारियों की मनमाने की चलते बच्चे कब तक यूही मौत के साहे में पढ़ने को मजबूर होते रहेंगे HBC News के लिए उन्यारा से निर्मल गुपता की रिपोर्ट तकर के लिए इस खबर पर पुरी जानकरी देनी के लिए मौजूद है उन्यास हमारी समधाता निर्मल जी निर्मल इसकोल भवन की जरजर हालात है और सभी बच्छे मौत के साए में पढ़ाई कर रहे हैं तो क्या कहना चाहेंगे अब इस बार में राज की जाने बाले के लाज की जरजर रवस्ता में है कि यह स्कूल का एक इसका तबीबी देश सकता है जी जिला सक्षा धिकारी पर लोग सक्षा धिकारी ने अवलोकों कर लिया वे ड़कारी बता दिया पंद अभी तब चक्छा भर जागा नहीं है जी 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 कभी भी कोई भी बड़ा हसा हो सकता है तो क्या आपकी प्रदानाचारे से बात हो पाई है क्या कहना उनका इस बारे मैं कि दॉफना थाहर लएजा सैंफेां मेंगाइद और कमोष्ण करा ने कि गया गया है जी हमारा सिर्च जोक्रा सून्वातिَ踏 नियुखना । कि डिवाल गिरती रहें यह नमात हैं सिर्फ कोई खरख में एक ज्ए धरिमाल पूरी जानकरीब के लिए अब वक्त एक छोटे से ब्रेक का जल लौडते हैं बने रही हमारे साथ प्रेके बाद आपका स्वागत है हम बात कर रहे हैं नागोर के आवास हाउसिंग बोड की जहां बोड प्रतिवर्श नई-ने कॉलोनियों के पंजिकरण का काम तो बड़े पैमाने पर करता है लेकिन अपने द्वारा बनाई कॉलोनियों में रहने वाले लोगों को बुनियादी और मुर्भूत सुविदाय देने के नाम पर कोई ध्यान नहीं है आज हम बात कर रहे हैं बोड की 20 साल पहले बसाई गई हाउसिंग बोड कॉलोनी की इस कॉलोनिय में एक भी सुविदाय नहीं हैं सुविदाओं के मां को लेकर धरना प्रदर्शन करने को मजबूर है देखिए ये रिपोर्ट ये तस्वीर जो आप अपनी टेलिविजन की स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है 20 साल पहले बसी हाउसिंग बोड कॉलोनी की आवसन बोड ने जब इस कॉलोनी की लोट्री डाली तो आशाने को लेकर लोगों के चेहरों पर खुशियों का आलम था लेकिन अब ये खुशिया काफ़ पूर हो चुकी है 20 साल में कॉलोनी का आलम ये है कि सडके एक हस्ता हाल में है तो नालिया टूटी फूटी पड़ी होई है वही चारों तरफ बारिश का गंदा पानी सडकों पर फैला हुआ है पैदल चलना तो दूर वहन से भी गुजरना अब मुश्किल हो गया है जिदर देखो उधर समस्या ही समस्या है तो वही बोड अधिकारी लाख मिननतों के बाद भी कॉलोनी की कोई सुध नहीं ले रहे ह वही बाजपा प्रदेश मंतरी सरोज प्रजापत बताती है कि कहने को तो ये कॉलोनी है लेकिन किसी कच्ची बस्ती से कम नहीं कार्दार के हाऊसिंग मोड विकास की बात कह रही है वो एकदम निरधार है यहां नई कॉलोनी बसाने के नाम पर लोगों से लख और उपे लुटे जारे हैं कहने को तो ये कॉलोनी तीन हजार से भी अधिक आबादी वाली है जो किसी भी राजनेतिक डल के लिए एक बड़ा वोट बैंक भी हो सकती है चुनावी आलम होता तो कॉलोनी के विकास के लिए बड़े बड़े वायदे किये जाते लेकिन आज के दौर में कोई भी दल पर लाजनेतिक लिए लिए वायदे किये जाते